डेंगू के कारण से देश में सैकड़ों दर्दनाक मौत हो चुकी हैं, हजारों लोग उससे पीड़ित हैं और दिल्ली सरकार से लेकर के देश की सरकार डेंगू के उपचार में नाकामयाब हो रही है। मेडिकल साइंस में डेंगू के लिए कोई कारगर उपचार नहीं है। यद्यपि पिछले दस वर्षों से डेंगू, स्वाइन फ्लू और चिकुनगुनिया को लेकर के हमने एक लंबा अनुसंधान किया और साइंटिफिक एविडेंस के साथ मैंने पिछली बार भी एक प्रेस यहां पर की थी और इस बार जब मैं अभी जैसलमेर और जोधपुर से लौट रहा था, अभी कुंभ मेले में जा रहा था, तो मीडिया के बंधुओं के आग्रह पर मैंने सोचा कि एक ही साथ सबसे बात कर ली जाए और आनन फानन में मैंने पांच सात रोगियों तक ही संपर्क में कर पाया जिनको हमने इलाज से पूरी तरह से अच्छा किया और वो सारे दिल्ली के ही लोग हैं और दिल्ली में सबसे ज्यादा डेंगू का प्रकोप है। मेरे बाएं तरफ ये जो बच्चा बैठा हुआ है इसका नाम सुशांत है और जब ये हॉस्पिटल में भर्ती हुआ और जो एंटीजन पॉजिटिव टेस्ट आया इसका और प्लेटलेट घटते घटते जब इसके पच्चीस हजार पर पहुंच गए तो परिवार घबरा गया। इसके माता पिता दोनों भी साथ में आए हुए, ये आश्रम से पुराने जुड़े हुए थे। इसकी मां ने रोते रोते मुझे फोन किया कि स्वामी जी अब तो हमारा बच्चा गया। मैंने कहा आप लोगों को तो मैंने बताया हुआ है कि आप गिलोय, एलोवेरा, पपीता का पत्ता और अनार, इन चार चीजों का जूस पिए और ये चार चीजें पूरे हिंदुस्तान में सबको सुलभ है, कोई भी ऐसी दुर्लभ इसमें जड़ी बूटी नहीं है। पचास पचास एम एल इनका रस लेकर के और ज्यादा स्थिति खराब हो तो दो दो घंटे के अंतर से, अन्यथा दिन में तीन से चार बार पिलाने से डेंगू सौ प्रतिशत नियंत्रण में आ जाता है, एंटीजन टेस्ट नेगेटिव आ जाता है, प्लेटलेट्स जो खतरनाक तरीके से घट रहे होते हैं वो बढ़ने लगते हैं। और इसमें एक खास बात यह भी होती है कि इसमें एस जी पी टी भी बढ़ जाता है, माने एंटीजन पॉजिटिव आने का जो सिम्टम्स है वो शरीर में कई प्रकार के उपद्रव पैदा करता है। लीवर को डैमेज करता है, प्लेटलेट्स को तोड़ता है, इसलिए प्लेटलेट घटने लगते हैं। और जब प्लेटलेट बहुत ज्यादा घट जाते हैं तब डेंगू के कारण से, अर्थात डेंगू का एक साइड इफेक्ट हुआ, कॉम्प्लिकेशन हुआ, प्लेटलेट का घटना, उसके कारण से व्यक्ति की मौत हो जाती है। हमारे पास में एक दो नहीं, इसके हजारों प्रूफ्स हैं। अभी जो मैं आपके सामने कुछ रखूंगा यहां पर, ये सारे के सारे मेडिकल रिपोर्ट्स हैं सभी पेशेंट्स की, वो आपके सामने रख रहा हूं, जिनका सभी का एंटीजन पॉजिटिव है टेस्ट, सबका प्लेटलेट्स घट चुका था। और इसमें कुछ लोग हॉस्पिटल में भर्ती थे तो कुछ लोग हॉस्पिटल से, अब जैसे ये हॉस्पिटल में भर्ती हो गया था सुशांत, लेकिन इसने जब देखा कि अब कोई उपचार कारगर नहीं हो रहा है तो एलोपैथी की दवा बंद कर दी और मात्र चार दिनों में इसने पांच सितंबर को यही चार चीजों का रस पी, पीना शुरू किया, गिलोय, एलोवेरा, पपीता का पत्ता और अनार। क्योंकि हॉस्पिटल के पास ही घर था। कौन सा हॉस्पिटल था बेटा?
Metro hospital.
Metro hospital में। तो मां इसकी बना करके लेके जाती थी और इसको जो है दिन में चार बार ये जूस पिलाती थी। भयंकर उल्टी, बुखार, पूरा शरीर टूटता था। जो सिम्टम्स होते हैं सभी डेंगू के पेशेंट्स के, उल्टी होती है, बुखार बहुत होता है, पूरा शरीर टूटता है, भूख नहीं लगती है और जो है घबराहट होती है। इस लड़के के पांच तारीख को सत्ताईस हजार प्लेटलेट थे, वो सारी रिपोर्ट यहां पर है और जो है एंटीजन पॉजिटिव की भी। और नौ तारीख को नौ तारीख को इसकी दोबारा रिपोर्ट करवाई, चार लाख चौवालीस हजार इसके प्लेटलेट है। सत्ताईस हजार की भी रिपोर्ट है और चार लाख चौवालीस हजार की भी रिपोर्ट है। कोई भी देख सकता है, ये कोई चमत्कार वैसा नहीं है कि कोई गोलगप्पे और रसगुल्ले वाली कृपा नहीं है। ये ये <laughs> पाखंड वाला काम नहीं है मेरे भाई कोई भी। ये ये एक एक पेशेंट की मैंने बात की, डॉक्टर ने बोला कि भाई एलोपैथी की एक भी दवाई नहीं ली। एलोपैथी में प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए जो है फोलिक एसिड देते हैं, विटामिन सी देते हैं, बुखार के लिए क्रोसिन देते हैं, उल्टी हो जाए तो एमसेट आदि देते हैं। इसने कोई दवाई नहीं ली एलोपैथी की, केवल इन चार जड़ी बूटियों का प्रयोग करके चार लाख चौवालीस हजार प्लेटलेट किए। बाद में डॉक्टर ने पूछा तुम सच बताओ तुमने किया क्या? इन्होंने कहा कि हमने चार चीजों का जूस पिलाया। बोलो आप पिलाना बंद कर दो और ज्यादा ना बढ़ जाए। अब उनको ये तो पता नहीं कि कोई ये नॉर्मल आदमी भी इनका जूस पिए तो ऐसा नहीं है कि उसका प्लेटलेट कोई पांच लाख से ऊपर चला जाएगा, माने जितना होना चाहिए उतना तक ही जाएगा। एक सिंपल सी बात। और ये गिलोय पूरे दिल्ली के हर कोने में लगी हुई है, कोई भी इसकी थोड़ी भी पहचान कर करे तो आपको पता लगेगा। दिल्ली एयरपोर्ट पर जाएंगे तो आपको रास्ते में दोनों तरफ मिलेगी, किसी कॉलोनी में घुसेंगे तो कहीं ना कहीं आपको लगी हुई मिल जाएगी। माने डेंगू के रोगियों को गिलोय लाने के लिए कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं, ताजा गिलोय का रस यही मिल जाएगा। ग्वारपाठा का जूस, यद्यपि हम घृत कुमारी एलोवेरा का जूस उपलब्ध कराते हैं, ये घरों में मिल जाता है। इसको चाकू से काट करके दोनों तरफ से बीज का गुद्दा निकाल दिया, उसको मिक्सी में घुमा दिया। ये अनार सबको उपलब्ध हो जाता है, और पपीते के पत्तों का रस। ये चार चीजें हैं।
दूसरा पेशेंट मेरे साथ में बैठी है जो है हमारी बहन आराधना, इसका भी, आराधना की भी पूरी रिपोर्ट मेरे पास में है। इसका भी ये ये तो हॉस्पिटल में भर्ती ही नहीं हुई, इसको पॉजिटिव आ गया टेस्ट, प्लेटलेट इसके नब्बे हजार से नीचे जाने लगे, प्रयोग किया और घर में कितने दिन लगे आराधना?
मुश्किल से पाँच मिनट।
पांच दिन। पांच दिन के अंदर ही इसका वो डेंगू ठीक हो गया, बुखार ठीक हो गया। इसको भी भयंकर उल्टी, वही सिर में दर्द, बुखार। इसमें खास बात यह है कि गिलोय से प्लेटलेट भी बढ़ता है और प्लेटलेट बढ़ने के साथ साथ में इसकी खास बात यह है कि इससे बुखार भी तुरंत उतरता है। मानिए क्रोसिन और तमाम जो एलोपैथी की दवाएं ली जाती हैं उससे तेज असर करती है। बुखार को भी कम करना, प्लेटलेट को भी ठीक करना, लीवर फंक्शन को भी अच्छा करना, और लीवर को और ज्यादा ठीक करने के लिए एलोवेरा काम करता है। पपीते के पत्तों का रस, ये भी लीवर के फंक्शन को अच्छा करता है, और उल्टी और इंडाइजेशन उसको ठीक करने के लिए अनार काम करता है। तो जितने भी कारण हैं डेंगू के, उनका निवारण हो जाता है इन चार चीजों से। माने बुखार, प्लेटलेट्स, उल्टी दस्त, इंडाइजेशन और पूरे पूरा सिस्टम जो ब्रेकडाउन हो जाता है, इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, उसको हम ठीक कर लेते हैं। ऐसे ही एक लड़का है, ये मेरे साथ में बैठा हुआ है, गणेश, इसका भी जो है एंटीजन पॉजिटिव टेस्ट का या मेरे पास में पेपर है, और एंटीजन पॉजिटिव आ गया, इसका प्लेटलेट घट गया। क्या काम करता है बेटा ये हमारे दिनेश के, ये बैठा दिनेश, इसका तो प्लेटलेट, इसकी तो कहानी पहले भी मैंने बताई थी आपको। मेट्रो हॉस्पिटल में था, प्लेटलेट चढ़ाए, प्लेटलेट और गिर गए। इसके पच्चीस हजार से जब नीचे प्लेटलेट गए, बुखार उतर नहीं रहा था, उल्टी और बुरा हाल था, तो मेट्रो ने कह दिया भाई हम नहीं अब इलाज कर सकते, तो अपोलो में जाके भर्ती हो गया। अपोलो में भर्ती होने के बाद में इसके चार हजार तीन सौ प्लेटलेट्स आ चुके थे, चार हजार तीन सौ। अब उस समय फिर इसने जो भी इसके बोले भाई किसी का जो है हिसाब किताब जो भी हो, तो इसने अपने सारा घर वालों को बुला करके और मरने की तैयारी कर ली थी। तब मैंने इसको ये, मैं उस समय कहाँ था, मैं नासिक में था, मेरे पास फोन गया क्योंकि आश्रम से जुड़ा हुआ था, बोले बाबा जी मैं तो मर रहा हूँ, नमस्ते तो कर लो मरने से पहले। मैंने कहा नहीं कि, कि बात क्या होगी? बोले प्लेटलेट घट गए। मैंने कहा प्लेटलेट घट गए, ये चीजें करो। किया, और कितने दिन लगे थे तेरे को भी?
सात दिन लगे अपोलो में महाराज, उससे पहले मेट्रो में।
तो सात सात दिन तो अपोलो में था, और ये ठीक होने में कितने दिन लगे थे?
ठीक तो मैं दो ही दिन में हो गया जी। फिर ये गिलोय गिलोय का रस पिया और एलोवेरा का जूस।
कितने? इसने खाली दो चीजों का ही रस पिया था और दो दिनों में प्लेटलेट कितने आ गए थे?
प्लेटलेट पहले बीस से बीस से पहले पैंतीस हो गई जी, फिर सत्तर हुए, ऐसे बढ़ के फिर एक लाख हो गए ऐसे।
तो ये मात्र तीन से पांच दिन के अंदर ये बढ़ जाता है। ऐसा नहीं कि इसमें वेट करना पड़ता है कि दो तीन महीना वेट करो। तो मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूं। फिर एक लड़का और है हमारे साथ, क्या नाम बेटा? अनुज। अनुज का भी अभी जैसे मैं इधर मंच पे आ रहा था तब लास्ट इस, इसकी भी रिपोर्ट मेरे पास में आई। अनुज का भी जो है, इसका भी एंटीजन पॉजिटिव था, इसकी रिपोर्ट हाँ ये रही, ये अनुज की रिपोर्ट है, एंटीजन पॉजिटिव था। इसको पता लगा, इसका ये हॉस्पिटल में भी नहीं गए, तो खाली आश्रम की जो है जाकर के गिलोय घनवटी और ये फरीदाबाद से गिलोय का क्वाथ दे दिया, ये हम गिलोय घनवटी दे देते हैं, बिल्कुल सस्ती सी चीजें। आजकल इसके नाम पर कितनी लूट मची हुई है। ये गिलोय का क्वाथ जो है ये कितने रुपए का है? पंद्रह रुपए का है। अब पंद्रह रुपए की दवाई है, कोई ऐसा नहीं कि कोई, और ये मैंने कहा ना ताजी सबसे अच्छी असर करती है। मैंने ये इसलिए रिपोर्ट्स के साथ बात रखी कि कुछ लोग जो है कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। जब आदमी परेशान होता है तब कुछ भी करने के लिए बाध्य हो जाता है। गिल ये डेंगू कोई असाध्य रोग नहीं है, डेंगू कोई लाइलाज बीमारी नहीं है, डेंगू से कोई मौत का खौफ नहीं है, इससे कतई भयभीत होने की आवश्यकता नहीं है। लोग हॉस्पिटलों में जा रहे हैं, बेड नहीं मिल रहे, एक एक बेड पर तीन तीन को सुला रहे हैं, बच्चे की मौत हो गई, बाप सुसाइड करके मर रहा है, बुरा हाल है लोगों का। मात्र साधारण चीजों का प्रयोग करके हमें अपने देश की संस्कृति का, अपने देश की परंपराओं का, अपने ट्रेडिशनल सिस्टम का बोध न होने के कारण से बहुत तरह के की भ्रांतियां समाज में फैल गई कि ये तो डेंगू तो लाइलाज बीमारी है, जब मेडिकल साइंस कुछ नहीं कर सकती तो AYURVEDA क्या कर लेगा। मैं तो बोलता हूं जहां मेडिकल साइंस के वहीं से AYURVEda, योग, प्राकृतिक चिकित्सा, हमारी ये जो प्राचीन परंपरागत चिकित्साएं हैं ये बड़ी वैज्ञानिक हैं, इस पर हमें और शोध करने की आवश्यकता है, हम पूरी दुनिया को बहुत कुछ दे सकते हैं। तो ये एक और पेशेंट आया अभी, नरेंद्र इसका नाम है, है? निरंजन, इसका भी जो है ये एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव है। प्लेटलेट कितने आ गए थे?
चालीस हजार।
चालीस हजार प्लेटलेट आ गए थे। क्या करते हो?
हम तो रिटायर्ड, हमारा लड़का का है।
ये लड़के का है, तो ये लड़के का रिपोर्ट लेके आए, क्योंकि हमने अचानक आज सुबह ही फोन करवाया कि मैंने कहा जितने पेशेंट हो सके आ जाएं, तो ये तो वैद्य जी भी साथ में आए हुए हैं हमारे, तो पतंजलि चिकित्सालयों के। तो मैंने ये आज सुबह ही मैसेज दिया पेशेंट्स को, इसलिए बुलाया रिपोर्ट के साथ कि लोग कह देंगे ये तो बाबा जी तो कोई भी बीमारी हो तो बाबा जी तो आके बोल देते कैंसर भी ठीक हो जाता है, बाबा जी आकर के बोल देते हैं हार्ट भी की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है, बाबा जी आकर के बोल देते हैं हेपेटाइटिस भी ठीक हो जाता है। बाबा जी आके नहीं बोलते, ये सारी की सारी रिपोर्ट बोलती हैं। प्रत्यक्ष किम प्रमाण है, ये सारे के सारे प्रत्यक्ष प्रमाण हैं आपके सामने। और ये कोई अरे अरेंज, आजकल बहुत से बाबाओं के शो चलते टीवी के ऊपर, ये प्रमोशनल प्रोग्राम नहीं है, ये एक हकीकत है, अपनी प्राचीन चिकित्सा पद्धति का एक बहुत बड़ा सत्य है, वो मैंने आपके सामने रखा। कोई किसी का प्रश्न हो तो प्रश्न पूछ।
आप जो दावा कर रहे हैं, आपका क्या कहने का मतलब है कि AYURVEda से ही ठीक होते हैं, मेडिकल साइंस ठीक नहीं कर पा रही है? और क्या जब ये लोग आपका प्रोडक्ट इस्तेमाल कर रहे थे, क्या इन्होंने मॉडर्न मेडिसिन है वो इस्तेमाल नहीं की है?
ये मेरे साथ में जितने भी पेशेंट हैं, किसी ने भी एलोपैथी की दवाई नहीं ली, केवल और केवल ये AYURVEda की औषधियां लेकर के अच्छे हुए पेशेंट हैं अभी जो मेरे साथ में बैठे हुए। और देते हैं, विटामिन सी देते हैं, वो लोग भी बुखार आदि को कम करने के लिए क्रोसिन देते हैं। मैंने ये नहीं कहा कि वो लोग जो है कतई में है या वो बिल्कुल ही एक बेकार की पद्धति है, ऐसा मैंने नहीं कहा, लेकिन ज़्यादातर केसों में एलोपैथी फेल हो जाती है, क्योंकि जब सिस्टम ब्रेक डाउन हो जाता है उस समय उनके सामने कोई चारा नहीं होता। और हमने ये जो पेशेंट अच्छे किए हैं करके बीस हज़ार तक प्लेटलेट्स का आना और सारे सिम्टम्स का बहुत खतरनाक तरीके से बढ़ जाना और उसके बाद रोगी को अच्छा करना केवल AYURVEda के बल पर, ये देखने में किसी को चमत्कार जैसा लग, लग सकता है, लेकिन ये हमारे ऋषियों का आविष्कार है जिसको हम भूल गए थे, मैं उसको खाली याद दिला रहा हूं। जी, ये सबके लिए एक ही दवाई है, जो जिसको भी एंटीजन पॉजिटिव आया है, जिसके भी ये सिम्टम्स मैंने सारे बताई दी अभी आपको, चाहे वो बुखार है, चाहे प्लेटलेट का कम होना है, चाहे उल्टी होना है, यही सिम्टम्स हैं।
अरे वो वो कब होगा? इंटरनल ब्लीडिंग कब होती है? जब प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा घट जाता है तब इंटरनल ब्लीडिंग होती है। उल्टी कब होती है? जब लीवर बहुत ज़्यादा डिफेक्टिव हो जाता है। तो लीवर को, प्लेटलेट्स को, बुखार को एक साथ हम कंट्रोल कर रहे हैं। ये चार चीज़ें देखें, मैंने अलग अलग फंक्शन भी बताया कि गिलोय का फंक्शन है बुखार, अनार का फंक्शन है लीवर के फंक्शन को अच्छा करना, उल्टी और दस्त आदि से रोकना फंक्शन है लीवर फंक्शन को अच्छा करना। एलोवेरा का फंक्शन है लीवर को अच्छा करना और बॉडी के मेटाबॉलिज्म को बैलेंस करना। तो ये डेंगू डेंगू की कोई भी स्टेज है, हर स्टेज में ये चीजें लाभ करेंगे और डेंगू का पेशेंट मर नहीं सकता इन औषधियों का प्रयोग करके। देखिए, बकरी का दूध भी सामान्य रूप से लाभ करता है। बकरी का दूध किसी को ना मिले तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। किसी को मिल जाए तो बकरी का दूध भी लाभकारी है, गाय का दूध भी लाभकारी है। माने बकरी का दूध और गाय का दूध ना मिले तो किसी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं। इस बेटे ने तो बकरी का दूध पिया तो और उल्टी होगी क्योंकि हजम ही नहीं हुआ। तो बकरी का दूध वो भी दो दो हजार रुपए किलो या कहीं चार चार पाँच पाँच हजार रुपए किलो बिक रहा है, तो वो भी एक मिथ है, उसमें भी ज्यादा किसी को भ्रांत होने की आवश्यकता नहीं। देखो भाई, हमने आपके सामने सारे मेडिकल रिपोर्ट रख दिए हैं, पेशेंट रख दिए हैं, दवाइयां बता दी हैं। अब इसमें भी सर्टिफिकेट अमेरिका से मांगेंगे हम? हर बात के लिए हमको वेस्टर्न जो है मेडिसिन का सर्टिफिकेट चाहिए। अरे इंडियन कौन सी एजेंसी है, नाम बता दो जरा आप। AYURVEda में <laughs> कोई एजेंसी नहीं है हिंदुस्तान के अंदर। AYURVEda में तो जो परंपरा से लिखा गया है, कोई भी एक्टिव कंपोनेंट्स का पैरामीटर नहीं है। अब ये एक आगे रिसर्च का विषय है कि ये जो हम मेडिसिन्स दे रहे हैं, इनका हमारे पूरी बॉडी के सिस्टम पर किस किस तरह से एक एक इंग्रेडिएंट का, एक एक एक्टिव कंपोनेंट का क्या इफेक्ट है, वो एक साइंटिफिक रिसर्च का विषय हो सकता है। लेकिन इसमें किसी का किया वो क्या रिसर्च करेंगे इसके ऊपर? हाँ, ये मैं मानता हूं कि इनके ऊपर और ज़्यादा रिसर्च की जा सकती है। आयुष मंत्रालय अलग बनाए, उसी काम के लिए बनाया है कि AYURVEda के ऊपर अनुसंधान किया जाए। तो हम इस प्रस्ताव को रखेंगे कि आगे से ये डेंगू का भय, आतंक देश से खत्म हो।